हेलो फ्रेंड्स आग मैं आपके साथ इंस्टेंट अचार की रेसिपी शेयर करूंगी बहुत ही टेस्टी तीखा और चटपटा अचार है जिसको कि हम सबजियों के साथ बनाएंगे ये वाला जो अचार है छोले भटूरे के साथ मार्केट में सर्फ किया जाता है और हमें खा जाता है खाने में कैसे बना सकते हैं छोले भटूरे वाला बहुत ही टेस्टी चटपटा अचार इंस्टेंट अचार जिसको कि सिर्फ हम पार्श में बनाएंगे बहुत आसानी के साथ बनाएंगे और आप इसको पूरे एक हफते तक फ्रिज में रखके स्टोर भी कर सकते ह और आप इसको दीरे दीरे खा सकते हैं तो आप इसको छोले भटूरे के साथ खाएं राजमा चावल आपने बनाया हो रोस के दाल चावल आप खा रहे हो तो कोई भी सबजी आप खा रहे हो पनीर की सबजी खा रहे हो तो सभी के साथ ये जाता है और बहुत ही टेस्टी इसके अलावा आप यहां पर देख सकते एक मूली लेकर मैंने चील कर इस तरह से लंबी-लंबे तुकडों में काट कर रख लिया है दो नीबू लिए दो नीबू की भी हमने यहां पर चार फांके कर लिये हैं थोड़ा सा अदरक ले लिया अदरक की भी मोटी-मोटी फांके कर लिए इसके अलावा हरी मिर्ष लिए 10-15 उसको भी लंबाई में काट लिया है दोकर डंठल हमने हटा दिया है तो यहां पर जो सबजिया आपको दिखाई दे रही है अपनी पसंद की कोई भी सबजी आप ले सकते हैं और जो ना पसंद हो उसको आप स्किप भी कर सकते हैं अब फ्रेंड्स यहां पर बिसिकली एक मसाला हम बना कर तियार करेंगे जिसको की पचफोरन मसाला बोलते हैं और इसको हम तड़के में यूज़ करेंगे इसके लिए मसाले हमें क्या चाहिए देख लीजे आपको लेना एक बोल इसमें डालना है आदी चम्मच के करीब मस् दाने हम डालेंगे मेथी के जिसको की फैन्यूग्रीक सीट्स बोलते हैं यह आपको बहुत कम क्वांटिटी में लेने हैं मिक्स कर लेना है और यह मसाला हमारा रेडियो किया इसके साथ ही एक त्यारी हमें और करनी होगी त्यारी किया फ्रेंड्स मैं आपको यहां पर 2 के सीसन में नीबू सस्ते ओते तो यह यूझ करते हैं वरना इस तरह से सीट्रिक अशिद डाल देते हैं तो जितना अचार मैं आपको देखा रहं है उसमें आपको यहां पर सिर्फ लग स्पून के करीब सिट्रिक टालना रिस्टल डालें जिसको कि नीबू का सत बोलते है तो ये आपको यूज करना है अब आईए अचार बनाना शुरू करते हैं तो एक कड़ाई में डालें दो टेबल स्पून के करीब ओयल मैंने यहाँ पर मस्टर्ड ओयल का यूज किया है और ओयल को में अच्छे से हीट करना है लेकिन जलने न पाए आप चाहे तो सारे मसालों को अलग अलग भी डाल सकते हैं ऐसा भी आप कर सकते हैं मुझे यहाँ पर आपको दिखाना था मुझे एजी लगा इसलिए मैंने सारे मसालों को मिक्स करके डाल दिया एक बार में तो देखे सारे मसाले बहुत अच्छे से इनमें चटकन आ चुकी है तो अब इसमें जितनी भी सब्जियां आमने लीती सभी कुछ हम इसमें डाल देंगे यहांपर जो भी सब्जियां मैंने आपको सिखाई हैं वो सीजन के हिसाफ से हैं किसेजन में अगर अवेल shifts हैं तो आप डालें जो बाजार वाले होते हैं छुले बटूरे वाले वो लोग यह साथ ही करते हैं तो बेसिकली ये जो अचार है मेंली वो लोग उसमें गाजर और हरीमिर्च तो डालते ही हैं या सिर्फ गाजर का बना लेते हैं और हरीमिर्च का अचार अलग से डाल लेते हैं अच्छे से देखिए सौते किया है हमने इसको अच्छे से एक से दो मिनट सौते करके इसमें डालें एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आदी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे हम इसके अलावा फ्रेंड्स हम इसमें आट करेंगे एक चम्मच के करीब छोले मसाला जिससे की बहुत बढ़ीया टेस्ट आएगा आपके इस अचार का बहुत अची खुश्बू आएगी और एक चम्मच मैंने इसमें राला है सफेद नमक एक चम्मच काला नमक डालेंगे अचार है तो नमक थोड़ा जादा ही जाएगा एक चम्मच के करीब डालेंगे इसमें अमचूर पाउडर अमचूर पाउडर बहुत जादा नहीं डालें मिक्स करेंगे हम, क्योंकि लास्ट में इसमें खटास के लिए अभी आपको नीबू का रस यूज़ करना है, नीबू का सीजन है अभी, और काफी सस्ता होता है इस समय नीबू, तो हम इसमें नीबू का रस डाल रहे हैं, वरना आप इसमें सिट्रिक एसिट यानि की नीबू क तो आपने देखा होगा यह वाला अचार खाया होगा तो उसमें आपको दिखाई पड़े होंगे, राई के दाने भी पिसी हुई राई तो वह हमें डाल देना है, इससे खटास भी आएगी अचार में दीरे-दीरे, साती अचार खराबनी होता है, प्रिजर्वेटिव का का अचार का यूज नहीं किया है, मार्केट वाले फूड कलर का यूज करते हैं, और दो टेबल स्पून के तरीब आपको इस तरह से पानी डाला है, और इसको ढख देना इस तरह से, ऐसा करने से क्या होगा, जो सबजिया है, हल्की सी गल जाएंगी, सिर्फ इसको हमें दो मिक घखना है, और बस इसको तुरं से मिक्स करेंगे, फ्लेम को मैंने मीडियम रखा था, मीडियम फ्लेम पर मैंने इसको धख कर दो मिन तक कुछ कर लिया, बस यह अचार हमारा बन कर बिल्कुल तियार हो चुका है, गैस को आप ऊफ कर दीजे और इस चार को इस तरह में आप नीबुकारस डाल दीजे, चाहें तो पढ़ाई में डाल सकते हैं, या फिर जिस बरतन में भी आपको इसको स्टोर करना हो, उसमें भी आप नीबुकारस डाल सकते हैं, अगर आप सित्रिक ऐसिड क्रिस्टल डाल रहे हैं, तो इसी पॉइंट पर डालें, जब ये गरह में अचार थोड़ा खटा हो जाएगा, नमक बिलको सफिशेंट होना चाहिए, यानि कि नमक कम नहीं होनी चाहिए, खटास भी प्रॉपर होनी चाहिए, तब ये अचार खाने में टेस्टी लगता है, तो आप नीबुका सा गल जाता है, तो आप नीबुको निचोड भी सकते ह और बहुत ही टेस्टी अचार है, इस तरह से आप बना कर जरूर देखिएगा, छोले भटूरे, राजमा चावल, पनीर की सबजी, रोज के खाने किसी के साथ भी सर्फ कीजे, बहुत टेस्टी लगता है, तो कैसी लगई आपको मेरी ए रेसिपी लिखकर जरूर से हली